नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince education point पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके यूपीएससी सिविल सर्विस आईएएस और आईएफएस के आपकी वैकेंसी निकली है, उसका आपको फॉर्म फिलअप कैसे करना होगा मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। आपके मोबाइल फ़ोन से आप अपना फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो कैसे करना होगा ये मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। तो देखिए, आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा जिससे मैं आप सभी को डिटेल में समझा पाऊँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की वीडियो पाना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा, वहाँ पे जाने के बाद आपको एक लिंक मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन के नाम से। उस लिंक पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आप लोग फॉरवर्ड कर दी जाएंगे, ठीक है। आप सभी के सामने इस टाइप से इंटरफेस खुल के आ जाएगा जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो देखिए आप सभी के सामने देखिए आपको ऑप्शन खुला होगा। पहला ऑप्शन आपको सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा पार्ट फर्स्ट का, ठीक है। जैसे हम क्लिक here पे क्लिक करते हैं पार्ट फर्स्ट पे, जैसे हमने इस पर क्लिक किया उसके बाद देखिए आपको नीचे आना होगा और आपको ये पढ़ने के बाद आपको येस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। आप रीड करना चाहें तो रीड आउट कर सकते हैं। उसके बाद आपको येस पे क्लिक कर देना। जैसे ही देखिएगा हम येस पे क्लिक करेंगे उसके बाद देखिएगा आपको करना कुछ नहीं है, थोड़ी देर वेट करना होगा, थोड़ी देर सर्चिंग ले सकता है, ठीक है। सर्चिंग लेने के बाद आपको कुछ आपकी बेसिक सी डिटेल्स हैं जो कि आपको फिलअप करनी होगी, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पे क्या है कि आपको अपना नाम डालना होगा, जो भी कैंडिडेट का नाम है वो कैंडिडेट का अपना नाम डालेगा। साथ ही कैंडिडेट का जेंडर मेल है या फीमेल है वो अपना सेलेक्ट करेगा, ठीक है। जेंडर मेल फीमेल जो भी आप अपना जैसे भी आप सेलेक्ट करना चाहें वो कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपने डेट मंथ ईयर, जो भी आपकी डेट मंथ ईयर है वो आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना होगा, ठीक है भाई। इस टाइप से आपको यानी कि पहले मंथ डेट सेलेक्ट करना है उसके बाद ईयर, ठीक है भाई। इस टाइप से आपको अपना डीओबी सेलेक्ट करना होगा जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, देखिएगा आपकी आ, उसके बाद उसके फादर्स का नेम आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा, जो भी आपके फादर्स का नेम है वो आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। उसके बाद जो भी आपका मदर्स नेम है मदर्स नेम डालना होगा। इस वाले कॉलम में आपको इंडियन रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है किसका, मैरिटल स्टेट्स का। आप अनमेरिड हैं, मैरिड हैं, डिवोर्स हैं या फिर कोई और हैं, तो आपको अनमेरिड है तो अनमेरिड पे क्लिक करेंगे। साथ ही आपको देखिए यहाँ पे आपका ऑप्शन आता है कैंडिडेट आर पीडब्ल्यूडी, अगर आप हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे रहने देंगे। उसके बाद एक ऑप्शन आता है आपका किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, ई डब्ल्यू एस से, S C, S T, O B C और जनरल, किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो वो अपना कैटेगरी आपको सिलेक्ट करनी होगी, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको करना कुछ नहीं, अगर मान लो आप एस सी या ई डब्ल्यू एस या एस टी कैटेगरी से आते हैं उस कंडीशन में आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट का यहाँ पे नंबर यानी कि मेंशन करना होता है, ठीक है। साथ ही आपका के, किस डेट को इशू किया गया है वो आपको डेट भी फिलअप करनी होती है। अगर आप मान लो आप जनरल पे क्लिक करोगे, जहाँ पे मैंने जनरल पे क्लिक किया तो आपको इसमें कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है, केवल आप जनरल छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बोलता है माइनॉरिटी में है या नहीं, तो आपको होंगे तो यस करिएगा वरना नो पे करिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है, आप ऑलरेडी आपने कोई क्वालिफिकेशन जो आप यानी कि डाल रहे हैं आपने पास कर रखा है या फिर आप अपीयरिंग में, ठीक है। तो अगर अपीयरिंग वाले अपीयरिंग पे नीचे पे क्लिक करेंगे और पास वाले ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए आपने क्या किया है, किस यानी स्ट्रीम में क्या क्या किया आखिरकार आपने, वो आपको यहाँ पे मांगा मांगता है, ठीक है ना, किस सब्जेक्ट के साथ में किया आप अपना, जो अगर आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पे आती है तो यहाँ पे कोई भी सर्च कलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो आप अदर पे क्लिक कर देंगे, ठीक है भाई।
उसके बाद अदर में देखिए आपका प्रेफरेंस देनी होगी किस एग्जाम के लिए आप देना चाहते हैं, सिविल सर्विस के लिए या किसी के लिए, ठीक है। इस टाइप से आपको यहाँ पे दिखाना होगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आपको अगले नंबर पे, यहाँ पे आपको अपना एड्रेस डालना होगा। उसके बाद एड्रेस टू एड्रेस, जो भी आप अपना एड्रेस फिलअप करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा। आप जिस भी स्टेट से आते हैं आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आते हैं वो अपना डिस्ट्रिक्ट को आपको सेलेक्ट करेंगे इस टाइप से। उसके बाद देखिए आपको अपना पिन कोड डालना होगा, जो भी आपका पिन कोड है। उसके बाद क्या होगा कि आपको अपना फ़ोन नंबर डालना होगा, जो आपका फ़ोन नंबर है। उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी होगी और ईमेल आईडी कंफर्म करनी होगी। अगर आप चाहें तो एक ईमेल आईडी यानी कि एक यानी कि अल्टरनेटिव ईमेल आईडी फिल कर सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं। उसके बाद ये सभी डिटेल्स को अच्छी तरह से फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक करना है। तो चलिए हम इन सभी डिटेल्स को फिल कर लेते हैं, फिर आप सभी के सामने आते हैं, ठीक है। जैसे दोस्तों आप अपनी डिटेल्स को अच्छी तरह से फिल कर लोगे, जैसे कि मैंने अपनी डिटेल्स को फिल कर लिया लेकिन मैंने ब्लर कर रखा, आपको नहीं दिखेगा, ठीक है। उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले टैब पे आपको क्लिक करना होगा, कोई भी मिस्टेक नहीं करनी, अच्छे से आपको अपनी डिटेल्स को फिल करना होगा, ठीक है। कंटिन्यू टैब वाले पे क्लिक करेंगे, उसके बाद देखिए आप सभी के सामने इस टाइप से ऑप्शन आएगा और यहाँ पे आपको बोलेगा कि आपको एज में छूट चाहिए या नहीं, आपको ये आपको येस और नो पे आप करना चाहते कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपका एससी कैटेगरी का फॉर्म फिलअप कर रहा हूँ तो इस वजह से, ठीक है। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले टैब पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप कंटिन्यू टैब वाले बटन पे क्लिक करोगे, देन आपको देखिएगा कंटिन्यू टैब पे क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने ये ऑप्शन आएगा कि आपका आईडी क्या लगाना चाहते हैं, ठीक है। आप अपना आधार कार्ड लगाना चाहते हैं तो अपना आधार कार्ड डालना डालना होगा आपको। जो भी आप अपना आईडी डालेंगे वो आपको यहाँ पे उसका भी नंबर यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं उसका डबल एक बार दोबारा से आपको नंबर फिलअप करना है दोनों कॉलम में। देन आपको यहाँ पे आपका पहले कभी आपने प्रयास किया है तो आप यहाँ पे यस करिए, यहाँ पे कोई नंबर डाल सकते हैं। अगर आपने पहले कभी इसका एग्जाम नहीं दिया तो आप इसको जीरो यहाँ पे फिल कर सकते हैं, ठीक है। देन आपको यहाँ पे करना क्या है, S C A S S B परीक्षा के लिए आप कभी यानी कि आप एग्जाम क्या सेंटर देना चाहते हैं तो वो अपना एग्जाम सेंटर दे सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपको सेंटर आपके नज़दीक लगे वो आपको अपना सेंटर दे देना है, ठीक है। आ, आगे बात करते हैं, देखिएगा अगला जो है आपका पेपर क्या आपका लैंग्वेज क्या रखना चाहते हैं, अपना लैंग्वेज यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो भी लैंग्वेज आप पे आती है वो लैंग्वेज आप लोग यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है भाई। हमको जो लैंग्वेज आएगी हम वही लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, आपके अकॉर्डिंग आपको जो लैंग्वेज सही लगे वो आप अपना लैंग्वेज ले लीजिएगा। साथ ही यहाँ पे आपको एक सब्जेक्ट फिल करना पड़ता है जो कि आप लोग देख सकते हैं, पेपर सिक्स और पेपर यानी कि सेवन और सिक्स के लिए आपको पेपर यानी कि सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं यहाँ पे। तो जो भी आपको सब्जेक्ट ठीक लगे वो अपना सब्जेक्ट जो आप अपना इसमें चूज़ कर सकते हैं, ठीक है भाई। जो भी आप अपना इंटरेस्टेड हैं जिसमें भी ज़्यादा हो वो अपना सब्जेक्ट जो है सेलेक्ट कर लीजिएगा। हम अपना सेलेक्ट कर ले रहे हैं, जिस भी माध्यम में हम करना चाहते हैं तो वो आप अपना कर लीजिएगा, ठीक है। क्या आप अरुणाचल मध्य प्रदेश यहाँ पे आपका अरुणाचल मणिपुर यहाँ से आते हैं तो यह यहाँ पे आप कर सकते हैं, नहीं तो हम नो पे हम नहीं आते तो इस वजह से नो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यदि आप पेपर पहले आपका भाषा का पेपर लैंग्वेज क्या होना चाहिए आप अपना लैंग्वेज भी यहाँ पे दे सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये सभी आपको सेलेक्ट करनी होगी लैंग्वेज वगैरह। देन आपको कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक करना होगा। तो चलिए हम क्लिक करते हैं, देन आप सभी के सामने आते हैं।
Then जैसे ही हम देखिएगा कंटिन्यू वाले टैब पे हम क्लिक करते हैं आप सभी के सामने, जैसे कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक किया उसके बाद देखिए आप सभी की इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इन्फॉर्मेशन आप लोग चेक कर लीजिएगा, कोई भी मिस्टेक तो नहीं है। अगर बाय the way कोई एडिट करना हो तो उस ऑप्शन में यहाँ पे आपका अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसको अपडेट भी कर सकते हैं। अगर कोई मिस्टेक नहीं है तो ये जो कैप्चा कोड आपका दे रखा है ये आपको यहाँ पे फिल करना होगा और I agree पे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए इस कैप्चा कोड को फिल कर लेते हैं और एक बार हम अपने एप्लीकेशन की डिटेल्स को चेक कर लेते हैं, कोई मिस्टेक तो नहीं है। अगर कोई मिस्टेक होती है तो उसको अपडेट भी आप कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों हमने अच्छी तरह से चेक कर लिया, इसका ही आपको भी चेक करना है, कोई भी मिस्टेक नहीं है, हमने अच्छी तरह से चेक कर लिया। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड था ये भी हमने फिल कर लिया यहाँ पे। अब हम I agree पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है, कोई मिस्टेक नहीं होगी। तो हमने I agree पे जैसे ही देखिएगा क्लिक करते हैं, ठीक है, I agree पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना होगा और आपका पार्ट फर्स्ट का रजिस्ट्रेशन जो है कंप्लीट हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आप चाहें तो इसका प्रिंट भी लेना चाहें प्रिंट भी ले सकते हैं इस टाइप से, ठीक है। हम इसका चलो प्रिंट ले लेते हैं, हमने इसका प्रिंट भी ले लिया और आपके फॉर्म पे एप्लीकेशन फॉर्म का आपका एप्लीकेशन फॉर्म जैसे आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा पार्ट फर्स्ट का, आपके मोबाइल पे या मैसेज भी आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि हमारा हो चुका है, तो हम इसका पीडीएफ बनाना चाहें तो आपका पीडीएफ इसको सेव कर लेंगे, जैसे कि मैं आप सभी के सामने कर रहा हूँ, ठीक है। इस टाइप से आप इसका पीडीएफ बना के अपना सेव भी कर सकते हैं। हाँ, जैसे कि मैंने आपका सेव कर लिया, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे ही आप इसको कर लेंगे, थोड़ी सी देर वेटिंग करिएगा, आ, ये हो चुका है आप सभी के सामने। ये हमारा पार्ट फर्स्ट का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस था वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमको करना कुछ नहीं, यहाँ पे आपका पार्ट सेकंड पे आपको क्लिक करना होगा। चलिए हम पार्ट सेकंड पे जैसे क्लिक करेंगे, देखिए आप मोबाइल फ़ोन में फॉर्म भरना चाहते हैं तो उसको आपको करना कुछ नहीं होगा। यहाँ पे थ्री लाइन्स आप सभी के सामने दिखाई दे रही हैं, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। Then आपको ये डेस्कटॉप साइट का एक ऑप्शन आप सभी के सामने दिख रहा है ये, तो आपको डेस्कटॉप साइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने ऑप्शन खुल के आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना होगा इस वाले कॉलम में। Then आपको अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी होगी और ये जो कैप्चा कोड आपका दे रखा है ये आपको फिल करने के बाद आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो चलिए इस डिटेल्स को हम फिल कर लेते हैं, फिर आप सभी के सामने आते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमने कैंडिडेट के डिटेल्स को फिल कर लिया। Then आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो चलिए हम सबमिट वाले बटन पे जैसे ही देखिएगा क्लिक करेंगे, थोड़ी सी देर आपका सर्चिंग लेगा। सर्चिंग लेने के बाद आपको देखिएगा पेमेंट वाले ऑप्शन पे ले जाएगा। अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट होंगे तो ठीक है, एससी एसटी कैंडिडेट का मैं फॉर्म फिलअप कर रहा हूँ तो इस टाइम ये पेमेंट का ऑप्शन नहीं ले जाएगा, ठीक है। आपका पेमेंट पे नहीं आएगा, डायरेक्ट आपका यानी कि इस पर आप आ जाएगा। अगर आपका जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से आप आते हैं तो उस कंडीशन में आपको पेमेंट आपको करना होगा। पेमेंट आप चाहें जैसे भी कर सकते हैं, ठीक है भाई। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे आ जाएंगे, आप पेमेंट कर देंगे तो ठीक है, आप सभी के सामने आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे आपको देखिए आपको फाइल्स जो अपलोड करनी होगी, पहले फॉर्म में आपको अपना फॉर्मेट में आपको जेपीजी फॉर्मेट में, ठीक है, आपको ये आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है। Then आपको सिग्नेचर अपलोड करनी है और पीडीएफ फॉर्मेट में आपको क्या है अपना पीडी अपना जो भी आपने आईडी लगाई थी, मैंने आधार कार्ड लगाया था तो आपको आधार कार्ड भी आपको यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद देखिए आपको अपलोड इमेज पे ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है, ठीक है। तो इसको हम अच्छी तरह से फिल कर लेते हैं। साइज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, साइज़ तीनों का दे रखा है। पहले का साइज़ क्या होना चाहिए यहाँ पे आपका कंप्लीट तरीके से बताया गया है, ठीक है। कितने के बी से कितने तक होना चाहिए, पिक्सल क्या होना चाहिए, यहाँ पे सब कुछ बताया गया है। एक बार आप यहाँ पे रीड करके चेक कर लेंगे, ठीक है। चलिए हम इसको कर लेते हैं कंप्लीट, फिर आप सभी के सामने आते हैं, ठीक है ना।
फाइनली दोस्तों जैसे ही आप अपना डॉक्यूमेंट्स को यानी कि अपना आईडी जो आपने लगाई है वो अपना फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड कर लेते हैं, देन आपको आगे कंटिन्यू वाले टैब पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। कंटिन्यू टैब पे जैसे हम देखिएगा क्लिक करेंगे, उसके बाद देखिए थोड़ी सी देर सर्चिंग लेगा, उसके बाद आप सभी के सामने इस टाइप से इंटरफेस खुलेगा और यहाँ पे आपका अपना आईडी का जो भी आपने आईडी नंबर डाला था वो आपको अपना आईडी नंबर फिर से यहाँ पे फिलअप करना होगा। देन आपको अपना एग्जाम सेंटर फिलअप करना होगा, ठीक है। जो भी आपको अपना नज़दीक एग्जाम सेंटर लगता है वो आप अपना एग्जाम सेंटर डाल सकते हैं। हमारे नज़दीक अलीगढ़ पड़ता है तो हम नज़दीक अलीगढ़ डाल लेते हैं, इसी हिसाब से आपको भी डाल लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे I have read the instructions, इस पर आपको क्लिक करना होगा डिक्लेरेशन वाले पे, ठीक है। तो पहले हम आधार कार्ड नंबर डाल लेते हैं, फिर आप सभी के सामने आते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों हमने अपने आईडी नंबर डाल लिया, साथ ही यहाँ पे आपको अपना सारा कुछ डिटेल देख लिया। उसके बाद आपको आपको यहाँ पे I have read the declaration पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही देखिए हम I have read declaration पे क्लिक करेंगे और आपका दिखा देगा you have successfully submitted your application, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इस टाइप से आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और यहाँ पे आप लोग देखिए मैसेज भी आप नंबर पे आ जाएगा आपके पे। और यहाँ पे देखिए आप व्यू प्रिंट पे क्लिक करके आप अपना प्रिंट एप्लीकेशन का प्रिंट भी ले सकते हैं, ठीक है। इस टाइप से आप इसका प्रिंट भी लेना चाहें तो प्रिंट भी ले सकते हैं। दोस्तों ये था आपका कंप्लीट, ये नंबर डालने के बाद आप दोबारा से आप इसका प्रिंट ले पाएंगे, ठीक है भाई। तो ये था आपका कंप्लीट प्रोसेस जो कि मैंने आप सभी को बताया एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप का। तो दोस्तों इसी टाइप से आपको अपना फॉर्म फिलअप करना है। आई होप आप पूरी तरह से समझ चुके होंगे। और दोस्तों आपको अच्छा लगा हो, मेरे हिसाब से वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा। और कोई भी दिक्कत है तो देखिए कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो लेकर आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए दोस्तों बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।